रितिक रोसन क्रिस फोर की सूटिंग कब से सुरू करने जा रहे हैं? और इसका फस्ट लुक कब आएगा? क्रिस फोर को हॉलिवुड स्टाइल में क्यों बनाया जा रहा है? मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉलिगराद के फिल्मी गलियारे में। रितिक रोसन के इस साल दो धमाकेदार फिल्मे वार और सुपर थर्टे रिलीज हुई है। दोनों फिल्मों में रितिक का लुक बिलकुल अलग था जिसके लिए उन्होंने बहुत महिनत की थी। अब रिपोर्ट के मुताबिर रितिक रोसन फरहा खान की सत्ते पे सत्ता में नजर आने वाले हैं। हाला कि अभी तक अफिसियल एनॉंस्मेंट नहीं की गई है। नई रिपोर्ट के मुताबिक रितिक रोसन जल्द ही क्रिस फोर के एनॉंस्मेंट करने वाले हैं। पिंग बिला रिपोर्ट के मुताबिक अगले महिने राकेश रोसन और रितिक रोसन जल्दी होने वाली थी मगर रितिक की रिकवरी की वज़ा से समय लग गया मगर अब रितिक ने इस क्रिट पर काम करना शुरू कर दिया है रिपोर्ट्स के मुताबिक क्रिस्प फोर में एक सांदार कहानी होगी और इस फिल्म को हॉलिवड स्टाइल में बनाया जाएगा इसका मतलब साफ है कि इस बार क्रिस्प फोर में किसी हॉलिवड एक्टर को साइन किया जाएगा क्योंकि इसे क्रिस्प फैंचाई जी की बाके फिल्मों से अलग बनाने की कोशिस की जा रही है राकेश रोसन इस क्रिप्ट के लावा इसके लिए खास लोकेशन्स पर भी ध्यान दे रहे हैं कहा जा रहा था कि संजे गुपता क्रिस्पोर का डारेक्शन करेंगे लेकिन राकेश रोसन ने इन अफवाहों को दूर करके बताया कि वो ही क्रिस फोर का डारेक्शन करेंगे अगर फिल्मे गलियारों की बात माने तो ये रितिक रोसन की सबसे बड़ी फिल्म होने जा रही है क्योंकि लोगों का मानना है कि ये फिल्म 2000 से भी अधिक बॉक्स आफिस पर कलेक्शन कर सकती है आज के लिए बस इतना ही आप हमें कमेंट करके बताये कि क्रिस फोर में किस रोईन को साइन किया जाएगा